Hello everyone, this is me Sanjana. Welcome and welcome back to my channel The Explorezilla. DSPMU के अंडर ग्रेजुएट कोर्स की कट ऑफ लिस्ट या सिलेक्शन लिस्ट वह कब आएगी, इस बात को लेकर आप सभी बहुत ही कंफ्यूज थे, क्योंकि DSPMU की जो ऑफिशियल नोटिस जब आई थी उसमें यह लिखा हुआ था कि ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई को ही इनका फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट आउट होने वाला है, लेकिन ऐसा नहीं हुआ क्योंकि सीबीएसई के रिजल्ट्स आने के बाद भी इन्होंने चांस दिया और भी बच्चों को फॉर्म फिल करने के लिए, इसलिए रिजल्ट्स आउट करने में इन्हें टाइम लग गया। और ट्वेंटी थर्ड ऑफ जुलाई को जैसा कि बताया गया था कि फर्स्ट सिलेक्शन लिस्ट आउट होने वाला है, उस दिन वो नहीं हुआ। लेकिन ट्वेंटी सिक्स्थ ऑफ जुलाई यानी कि कल इनके साइट पर एक नोटिस आया है जहां पर लिखा हुआ है कि सिक्स्थ अगस्त तक यूजी की फॉर्म फिलिंग प्रोसेस चालू है, तो जिन्होंने भी अप्लाई नहीं किया है वो जाकर कर सकते हैं। ठीक है, अब इन्होंने यहाँ बता दिया है कि टेंथ ऑफ अगस्त को इनकी पहली लिस्ट आएगी। तो आप यहाँ क्लियरली देख सकते हैं कि जिनको भी डाउट था कि लिस्ट कब आएगा, DSPMU ने ऑफिशियली रिलीज़ कर दिया है कि फर्स्ट लिस्ट टेंथ ऑफ अगस्त की होगी and last date of admission in first list is twentieth of August. यानी अगर आपका फर्स्ट लिस्ट में नाम आ गया है तो आप अपना डॉक्यूमेंट्स लेके कॉलेज कैंपस विजिट कर लीजिएगा एडमिशन के लिए। अब अगर सीट्स वेकेंट हुई तो सेकेंड लिस्ट भी आउट होगी और वो ट्वेंटी टू अगस्त को होगी। बहुत चांसेस होते हैं कि सेकेंड लिस्ट आउट हो। Last date of admission in second list is twenty seventh eight two thousand twenty two और अगर सेकेंड लिस्ट निकलने के बाद भी बहुत सारे सीट्स वेकेंट हुए तो थर्ड लिस्ट निकाला जाएगा ट्वेंटी नाइन्थ ऑफ अगस्त को। नेक्स्ट जो नोटिस है वो BBA वालों के लिए है कि इस बार जिन्होंने भी BBA का एप्लीकेशन फॉर्म भरा है उनको इस बार एंट्रेंस टेस्ट क्वालिफाई करना होगा। जी हाँ, मतलब मेरिट बेस्ड एंट्रेंस नहीं है इस ईयर 2022-25 के सेशन में, एंड एंट्रेंस रिटर्न नहीं होगा, इंटरव्यू टाइप टेस्ट होगा जिसमें आपको कॉलेज कैंपस विजिट करके इंटरव्यू देना पड़ेगा और साथ ही साथ जीडी यानी कि ग्रुप डिस्कशन होगा सभी कलीग्स के बीच, जिसमें मार्किंग्स होंगे और उस मार्किंग्स के बेस्ड आपका सिलेक्शन होगा। ये नोटिस आप DSPMU के ऑफिशियल साइट पे जाके यहाँ से चेक कर सकते हैं और इसको एक बार अच्छे से पढ़ लीजिएगा ताकि कोई भी डाउट आपके मन में ना रहे। सो, इस नोटिस में बस इतना ही था। अगर फर्दर कोई अपडेट्स आती है DSPMU की तरफ से तो मैं आपको नोटिफाई करते रहूँगी। And if you have any doubt please do ask me in the comment section. Till then bye bye, take care and keep watching the Explorezilla.